Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे बीएससी फाइनल ईयर का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। बेटा हमारा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है जिसको आपको करने में दिक्कत आ रही है उसको दोबारा से रिवाइज़ करवा रही हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब आज जो मैं टॉपिक लेने जा रही हूँ, मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवा रही हूँ जिनका डेरिवेशन आपके लिए नीडफुल रहेगा, ठीक है। तो वो लेके चल रहे हैं। सबसे पहले आज जो मैं करवाना चाहूँगी वो मैं करवाना चाहूँगी आपका group velocity, ठीक है। आज के टॉपिक के अंदर आपका रहेगा group velocity और एक रहेगा Phase velocity, ठीक है। group velocity, phase velocity, ठीक है, एंड रिलेशन बिटवीन देम, ठीक है। बच्चों को इसमें दिक्कत आ रही है group velocity, phase velocity के अंदर और उनके बीच के रिलेशन के अंदर, और दूसरा उनको हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के डेरिवेशन में भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वो भी मैं करवाऊंगी। debroglie हाइपोथेसिस के जो उनका डेरिवेशन है उसमें भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वो भी मैं करवाऊंगी, ठीक है। तो जो जो जिन जिन के अंदर इनको प्रॉब्लम्स आ रही है वो वो डेरिवेशंस मैं करवा रही हूँ, तो आप साथ के साथ उनको रिवाइज़ करते जाइएगा, ठीक है। देखो बेटा, जब भी हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, group velocity और Phase velocity, ठीक है। तो group velocity के अंदर क्या होता है कि ग्रुप में कोई वेव ट्रेन्स जारी हैं, ठीक है, और फिर उनके साथ आप क्या करना चाह रहे हो, डील करना चाह रहे हो, हम्म, तब आप क्या करते हो, जैसे हमारे पास बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, तो हम क्या करते हैं, अगर हम उनका सबका मास फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम एक मानते हैं, एक सेंटर ऑफ मास मानते हैं जिसके ऊपर सारा का सारा वेट जो मास है आपका वो कंसनट्रेटेड होता है पूरे बॉडी का, और उस वो किस velocity के साथ मूव करता है, किस उससे करता है, हम उससे डील करते हैं। सिमिलर केस के अंदर यहाँ पे भी हमारे पास बहुत सारी वेव ट्रेन्स जारी होंगी जिसके अंदर से हम एक का ही जो सेंटर ऑफ मास की उसमें वेव जाएगी उसका ही velocity के साथ डील करते हैं इसके अंदर, और उस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, group velocity बोलते हैं। अब यहाँ पे एक बात दी मैंने कि वेव जा रही है, वेव ट्रेन्स जा रही हैं, तो आपको ये भी बता दूं कि ये वेव ट्रेन्स कैसे आई हैं और कैसे इसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए, राइट। इसके अंदर देखो, और उन्हीं वेव ट्रेन्स को मैं क्या बोल रही हूँ, वेव पैकेट। क्या बोलते हैं, वेव पैकेट्स बोलते हैं, ठीक है। अब कैसे आप वो वेव ट्रेन्स या वेव पैकेट लेके चल रहे हो, कैसे उसको डिनोट करेंगे, सबसे पहले तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, है ना।
अब देखो इसके अंदर अगर ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए तो मैं आपको अगर बताऊं, अगर जिसने थोड़ा बहुत भी debroglie हाइपोथेसिस का कर रखा होगा, उसने कंपैरिजन जब किया था तो वहाँ पे हमें हमारे पास जो आई थी वो ये आई थी कि हमने एक को नाम दिया था वी पी, वो किसके इक्वल आई थी, सी स्क्वायर बाई वी के इक्वल आई थी। अब हमें ये पता है कि कोई भी चीज़ हमारी स्पीड ऑफ लाइट से ज़्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, सी के स्क्वायर में, यानी कि बहुत ज़्यादा आ गई है। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ा, हम एक वेव को नहीं लेके चल रहे यहाँ पे, मतलब एक जो भी वो वैल्यू दे रहा था कि इस velocity के साथ चल रहा है उसको नहीं करते। हम ये मानते हैं कि वहाँ पे बहुत सारी वेव्स जारी होंगी और हर किसी का क्या होगा कॉम्बिनेशन, क्योंकि अगर एक जाएगा तो उसको इस तरीके से ये वाली करनी पड़ेगी, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर इस तरीके से उसमें हो रहा है तो यहाँ पे तो velocity कैसी आ रही है, आपकी जो फेज़ की velocity है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आ रही है किसके, जो आपकी स्पीड ऑफ लाइट है उसके या उससे ज़्यादा आ रही है, है ना। तो अगर ऐसे आ रही है तो ये तो हमारी स्पीड ऑफ लाइट के कंपैरेटिव में आती है, तो हम स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ये तो उससे भी ज़्यादा बोल रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये चीज़ तो ठीक नहीं है। तब कौन आया, स्क्रोडिंजर आए। स्क्रोडिंजर ने ये कहा कि भैया ऐसा नहीं है कि वो एक वेव के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, नंबर ऑफ वेव्स जाती हैं, नंबर ऑफ वेव्स जा रही है तो किसी का क्रस्ट किसी के ट्रफ पे आ रहा है, इस तरीके से करके, या जितने एम्पलीट्यूड का ये है, दूसरा जो हमारे पास इसके ऊपर जा रही है वो ट्रफ जा रहा है लेकिन लेस एम्पलीट्यूड का जा रहा है, तो इनकी जो विड्थ जो एम्पलीट्यूड वगैरह है वो सारा का सारा क्या होता है, चेंज हो जाता है। और जैसे इसका इसके अंदर मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे एक और वेव ट्रेन दे दी जो हमारे पास इस तरीके से कम एम्पलीट्यूड की उसमें जा रहा है, तो इसकी वजह से क्या होगा, इसके अंदर फ़र्क आएगा, ठीक है। और अगर इतने ही एम्पलीट्यूड का मैं जितने का ये था, सपोज़ ये ए नॉट का था, ए नॉट का ही मैं ट्रफ दे दूँ तो इसका मतलब मेरे पास यहाँ से स्टार्टिंग में तो ज़ीरो आ जाएगा। तो ये कहते हैं इस तरीके से करके जब वहाँ पे दो वेव ट्रेन्स आती हैं तो ये इस तरीके का फिनोमिना कुछ इस तरीके से दिखाता है और ये आ जाता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ही हमारी टोटल क्या बनती है, फिर वेव बनती है, जिसकी velocity हम क्या बोल सकते हैं कि वो हमारी क्या होगी, इससे स्पीड ऑफ लाइट से हमारे पास कम उसमें हो जाएगी। यानी कि हम इसके जो यहाँ पे जो आपकी चीज़ आ रही थी कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, उसको हम रिजॉल्व कर सकते हैं ग्रुप के अंदर उन वेव्स को लेके, ठीक है, कि हमारे पास वहाँ पे एक वेव नहीं जा रही, बहुत सारी जा रही होती है, तो हमें उनको भी क्या करना पड़ेगा यहाँ पे बच्चों, कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर उसको हम कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे हम क्या बोलते हैं कि हमारे पास जो साई रहेगा वो हमारे पास क्या हो गया, अब ये जो वेव जा रही है ये पर्टिकुलर किसी एम्पलीट्यूड से जा रही होगी, तो आप कोई भी इक्वेशन बोलते हो, जैसे सपोज आप क्या बोलते थे ईएमएफ बोलते थे, तो ईएमएफ के अंदर क्या लिखते थे, E naught sine omega T, ऐसे बताते थे ना कि भाई ये इतने कांस्टेंट से यहाँ तक ये चलती जाएगी, ऐसे बोलते थे कि मैक्सिमम पीक वैल्यू उसकी ई नोट रहेगी, बोलते हो ना। इसी तरीके से यहाँ पे जो हमारे पास सपोज ये साई वन है, ये मेरे किसी पर्टिकुलर कांस्टेंट एम्पलीट्यूड के उसमें जारी है, ठीक है, दूसरी मैंने बोल दी ये है, तो इन दोनों का ओवर जो हमारे पास होगा, यानी कि एक ये वाली मैंने सपोज ये वाली ले ली कि ये साई वन है और ये कितनी है, साई टू है। जब ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं तब कैसे क्या उस जो इसका ये जो होता है वो तो क्रस्ट हो गया, ये क्या है आपका ट्रफ है, तो कैसे ये एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं और क्या ये फाइनल आपका वेव निकालते हैं, तो ये जो बनेगी उसी को ही हम क्या बोलते हैं, वेव पैकेट्स। ये जो हमारे पास जा रही है ये वेव पैकेट्स और ये वेव ट्रेन एक जो लास्ट इसकी बन गई है, ठीक है। तो ये कहता है कि या फिर आप बोल सकते हो कि ये भी क्या हो गया, एक तरह से एक वेव पैकेट ही है, ठीक है, जिसको आप एक्स और टी के फंक्शन में रिप्रेजेंट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो साई वन और साई टू मैं लेके चलूँगी वो भी मेरी इसी टर्म में होंगी, इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक साई को सिंपल जो जैसे ये साई वन हो गया, इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सपोज ये आपका ए एक्सपोनेंशियल जैसे ये वाला है तो मैं इसको ए वन कांस्टेंट मान लेती हूँ, ठीक है। इसको नहीं मानना तो इसको बाहर करके इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा आपका एक्सपोनेंशियल की वैल्यू आई, यहाँ पे कितना हो जाएगा के डॉट आर माइनस में ओमेगा टी, ठीक है। जैसे आप कोई भी वेव ट्रेन, जैसे आप पहले जो लिखते थे वो जैसे मैग्नेटिक फील्ड की या इलेक्ट्रिक फील्ड की, ठीक है, या जिसकी भी आप वेव ट्रेन्स बताते थे उसको इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं। और एक्सपोनेंशियल को जैसे ई की पावर आइटा थीटा है, आपको सबको पता है, उसको कॉस थीटा प्लस में आइटा साइन थीटा के फॉर्म में भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम रियल रियल वैल्यू को ही लेके चलते हैं, इमेजनरी को नहीं लेंगे, इमेजनरी को नहीं ले रही। और मैं यहाँ पे सपोज ये कांस्टेंट मैं इसको बाहर ना दिखा के इसके अंदर ही कर दूँ तो मैं इसको ए कांस्टेंट भी लिख सकती हूँ। तो इसका मतलब मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएंगी, अगर मैं group velocity दिखाना चाहती हूँ तो group velocity में मेरे को यहाँ पे दो लेनी पड़ेंगी वेव ट्रेन्स, जो मान लो ये तो कांस्टेंट है, फ़र्क सिर्फ कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे भी कहाँ पे फ़र्क आएगा, जो हमने ये प्रोपोगेशन वेक्टर लिया है उस पर, और जो फेज जो हम एंगुलर फ्रीक्वेंसी इसकी लेके चल रहे हैं यहाँ पे ओमेगा के ऊपर, सिर्फ ये दो चेंज रहेंगी, तभी तो आप क्या बताओगे कि वेव ट्रेन्स ये आपस में इस तरीके से फॉर्म में आ रही हैं, ठीक है। तो ये दिखाने के लिए, यानी कि group velocity पे जाने के लिए ये बताना नेसेसरी था, इसलिए मैंने आपको ये बताया है। अब आप किसके ऊपर चलोगे, group velocity अपने टॉपिक के ऊपर, ठीक है। ग्रुप velocity. ठीक है, अब मैंने आपको ये तो बता ही दिया कि जो group velocity होती है वो क्या होती है बेटा, यहाँ पे जो हम, अ, कोई भी वेव्स लेके चल रहे हैं, जैसे अभी आपने ये दोनों लिए हैं, ठीक है, तो इन दोनों का बीच में जो सुपर पोजिशन रहे, इन दोनों का जो बीच का सेंटर ऑफ मास आएगा वो किस velocity से, जैसे ये तो दो ही थी, तीन होती तो तीन या चार होती तो उनका सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई कर रहा है, वो किस velocity से मूव कर रहा है, वो ही हमारी क्या हो जाएगी आपकी group velocity, वो velocity ही group velocity हो जाएगी। ठीक है, तो इसको यहाँ पे लिखिए the velocity with which the center of mass of wave packet moves is called the group velocity. अच्छा, आपको ये तो पता ही है कि जो भी हमारे पास वेव मूव कर रही है उसके साथ कोई ना कोई तो एनर्जी होगी, और जैसे वो एक दूसरे के साथ दूसरे उसके साथ मिलेगी या एक के दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेगी तो कुछ ना कुछ एनर्जी का ट्रांसफ़र भी वहाँ पे होगा। ठीक है, तभी तो वो क्या कर रहा है, आपस में मर्ज होने के बाद एक वेव निकालेगा और उसका पर्टिकुलर एनर्जी देगा। इसका मतलब आप कह सकते हो कि group velocity का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है वो भी क्या है आपका, कि वो उसके अंदर क्या हो रहा है, एक तरह से जो एनर्जी होगी आपकी वेव ग्रुप की, उसका ट्रांसमिशन ही हमें क्या बताता है, group velocity का मेन सिग्निफिकेंस है। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो सिग्निफिकेंस क्या है, सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस ऑफ द, ऐसे लिख दो, group velocity lies in the fact that this velocity with which the energy in the wave group is transmitted. ठीक है, अब यहाँ पे हमें उसकी एनर्जी वगैरह सारी चीज़ें पता चल गई, वो पता चल गई कि भाई कितनी उसमें करती है। ठीक है, और आपको रिप्रेजेंटेशन भी आ गई है कि साई को हम किस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं साई को, कोई भी एक कांस्टेंट और इंटू में कॉस ऑफ, यहाँ पे क्या लिख रहे हो आप, यहाँ पे मैंने के टी आई मतलब उसमें की फॉर्म में लिख दिया, ई की पावर आइटा थीटा होता है, जैसे ई की पावर आइटा के डॉट टी माइनस में, के डॉट आर माइनस में ओमेगा टी था, इस तरीके से था। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, ई की पावर आइटा थीटा को कॉस थीटा प्लस में आइटा साइन थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ कॉस थीटा वाली उसको प्रेजेंट कर रही हूँ, तो इसका मतलब मुझे ये आइटा लेने की नीड अब यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, के एक्स माइनस में कितना हो जाएगा आपका ओमेगा टी। तो माइनस अगर मैं कॉमन लेती हूँ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका मतलब साई को मैं ए कॉस ऑफ यहाँ पे ओमेगा टी माइनस में कितना लिख सकती हूँ, के एक्स लिख सकती हूँ, ठीक है। मैंने आपको बताया था इसके अंदर अगर दो वेव ट्रेन्स कंसिडर कर रहे हो तो उसके अंदर सिर्फ जो हमारा डिफरेंस आएगा वो आपका प्रोपगेशन वेक्टर के अंदर और जो आपका फ्रीक्वेंसी है एंगुलर फ्रीक्वेंसी उसी के अंदर ही हमारा चेंज आता है और किसी भी उसमें नहीं आएगा। ये तो अगर एक्स और टी की बात कर रहे हो तो वो तो उस दूसरे में भी, अगर मान लो यहाँ पे ये एक वेव ट्रेन है, ये दूसरी वेव ट्रेन है, ऐसे चल रही है, ऐसे इसके अंदर चल रही है, सपोज ये एक्स ले लिया मैंने, ये मैंने टी के उसमें बता रही हूँ, ठीक है। तो इतनी वैल्यू के ऊपर तो वो भी उतनी वैल्यू के ऊपर ही देगा ना, लेकिन फेज और जो प्रोपगेशन वेक्टर है वो डिफरेंस रहेगा, ठीक है। प्रोपगेशन वेक्टर की वैल्यू मैंने आपको बताई थी कितनी होती है, टू पाई बाय लैम्डा होती है, ठीक है। ये वेवलेंथ हो गई, ठीक है, और ये टू पाई इसका रेसिप्रोकल करके लिखते हैं तो कितना आ जाएगा आपका प्रोपगेशन वेक्टर आ जाता है। तो अगर इन दोनों के उसमें लिखना है आपको तो इसका मतलब group velocity क्या कर रहा है, उन दोनों को ऐड ही कर रहा होगा, ठीक है, उन दोनों को ऐड कर रहा होगा। तो आपने क्या किया इसके अंदर, इसको आपको अब क्या करना है, एक्सप्रेशन फॉर group velocity. आपको क्या करना है, group velocity के लिए एक्सप्रेशन करना है। तो इसके अंदर आपको बताना पड़ेगा कि आपने दो वेव ट्रेन्स इक्वल एम्पलीट्यूड की कंसिडर की हुई हैं, ठीक है, और उनकी फ्रीक्वेंसी और जो Phase velocity है आपकी उसकी चेंज रहेंगी, ठीक है। तो आप लिखिए consider a group of wave containing two equal amplitude two wave trains, wave trains of equal amplitude and slightly different k and angular frequency, ठीक है। या आप बोल सकते हो एंगुलर फ्रीक्वेंसी न्यू अपना डिपेंड करता है velocity के ऊपर, के अपना वेवलेंथ के उसमें, ठीक है। तो आप फ्रीक्वेंसी और Phase velocity दोनों में से कुछ भी उसमें बोल सकते हो, ठीक है। तो अगर ये आपने इसके अंदर बोला है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका साई वन, एम्पलीट्यूड तो आपने सेम रखा है, इसका मतलब ए तो दोनों में ही सेम रहेगा, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा ओमेगा वन टी माइनस में के वन एक्स। सिमिलरली मैंने साई टू को किया है तो वो ए कॉस ऑफ यहाँ पे कितना हो जाएगा ओमेगा टू टी माइनस में ये कितना हो जाएगा के टू एक्स, ठीक है। अभी ये कहता है कि यहाँ पे हमने साई वन और साई टू तो दो अलग अलग वेव ट्रेंड्स मानी है, जिसके अंदर ये अपॉन ये, ये अपॉन ये, ये दोनों क्या है ओमेगा बाई के, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ये क्या होती है Phase velocity. तो इसका मतलब वन वन कर दिया तो ये साई वन की Phase velocity होगी, टू टू कर दूंगी तो साई टू के लिए हो जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे बता सकते हो where W one by K one and W two by K two are phase velocity and psi one and psi two are displacement of two waves, ठीक है। तो अगर इस तरीके से हमारे पास आता है और हम ये मान लें कि ये दोनों चीज़ें हमारी आपस में इक्वल नहीं है, डिफरेंट तो रहेगी तभी तो फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर दोनों सेम हो जाएंगी तो कैंसिल आउट होके कुछ अलग ही रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ये कहता है दोनों उसमें है तो हमारी group velocity तो दोनों का क्या कर रहा है, ऐड उसमें कर रहा है, इसका मतलब साई वन प्लस में कितना हो जाएगा आपका साई टू हो जाएगा। अब दोनों दोनों को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। ऐड करोगे तो दोनों में एम्पलीट्यूड तो सेम है, इसलिए मैंने कॉमन कर दिया। यहाँ पे कितना हो जाएगा cos of omega one T minus में के वन एक्स, और यहाँ पे प्लस में कितना हो जाएगा आपका cos of omega two T minus में कितना हो जाएगा के टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इन दोनों का फॉर्मूला ओपन कर दिया, ठीक है। इन दोनों को ओपन कर रही हूँ मैं किस तरीके से, आपका कॉस ए और प्लस में कॉस बी वाला, ठीक है। Cos A plus cos B, cos A plus cos B कितना होता है, cos A plus B minus में कितना होता है, कॉस ए प्लस बी का कितना होता है बताओ, <clears throat> cos A plus B plus में कॉस ए माइनस बी, यही होता है ना, ठीक है। तो यही हमें क्या करना है, यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। ए प्लस बी, ए कितना हो गया ये हो जाएगा, और A plus B by two भी होता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा psi is equal to A, यहाँ पे कितना हो जाएगा, और टू से मल्टीप्लाई, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है वो two cos A plus cos two B का होता है, तो इसीलिए टू मैंने बाहर निकाल दिया। तो ये टू ए, ये कितना हो जाएगा कॉस, यहाँ पे कितना, wait a minute, cos A plus cos B का होता है two cos A plus B by two cos A minus B by two, this is right now, ठीक है। आ, मैं लिख देती हूँ cos A plus cos B is equal to two cos A plus B by two cos A minus B by two, ठीक है, तो इसको लिख लीजिए, ये कितना हो जाएगा this plus this divided by two, इसका मतलब ये दोनों तो सेम हो गए, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका omega one plus omega two divided by two, और ये टी के लिए हो गया, ठीक है, क्योंकि ये दोनों ऐड हो रहे हैं तो ये माइनस माइनस तो दोनों में ही आ रहा है, इसीलिए मैंने माइनस साइन कॉमन कर दिया। K one plus K two divided by two और ये एक्स हो गया, ठीक है। अब इसके साथ में क्या आएगा दूसरा function cos of A minus B by two, इसका मतलब कॉस ऑफ ए माइनस, ठीक है, तो this minus this divided by two, minus minus करूँगी तो प्लस आ जाएगा, इसीलिए मैंने फिर से माइनस को कॉमन कर दिया। तो यहाँ पे ये मेरे पास कितना हो जाएगा, ध्यान से देखो, ओमेगा वन माइनस में ओमेगा टू, ये आपका ये हो जाएगा टी, ठीक है, और यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस में, माइनस मैंने कॉमन ले लिया क्योंकि माइनस माइनस ये प्लस हो जाता है, इसलिए मैंने माइनस कॉमन ले लिया। ये कितना हो जाएगा के वन माइनस में के टू एक्स डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा आपका टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं कि लेट डब्लू वन प्लस में डब्लू टू, क्योंकि ये तो एवरेज हमारे पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी का ही दे रहा है, तो मैं इसको डब्लू से रिप्रेजेंट कर लेती हूँ, ठीक है। और जो डिफरेंस है मेरा उसको मैंने किससे रिप्रेजेंट कर दिया, डेल डब्लू से, ठीक है। सिमिलर वे के अंदर मैंने के वन प्लस के टू को जो हमारे पास डिवाइडेड बाई टू है उसको तो मैंने के से रिप्रेजेंट किया है, और के वन माइनस के टू को किससे रिप्रेजेंट किया है, डेल के से किया है, ठीक है। तो अगर मैंने इस तरीके से कर रखा है तो ये फॉर्म क्या बन गई वो देखो, साई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू ए कॉस ऑफ, यहाँ पे तो कितना हो जाएगा ये ओनली के, ये देखो ये तो W और ये K, ये तो खाली ऐसे ही रहेगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका W T माइनस में कितना हो जाएगा के एक्स हो जाएगा, और दूसरे वाला फंक्शन कितना हो जाएगा आपका ये del W by two T minus में कितना हो जाएगा del K by two T, ठीक है। अब देखो इन दोनों को अगर डिवाइड करते हैं तो W बाई के, ये तो मैंने आपको बताया था कि फेज़ होता है, ठीक है, Phase velocity बताता है, और del W by two divided by del K by two, two से टू टू कैंसिल हो जाएगा, del W by del K क्या बताएगा आपका group velocity, ठीक है। तो आपको ये दोनों चीज़ें ध्यान में रखनी है कि यहाँ से जो फर्स्ट टर्म है आपकी, फर्स्ट टर्म जो है डब्ल्यू बाई के वो तो क्या बताती है आपकी Phase velocity, और जो सेकंड टर्म है आपकी del W by two, two से टू मैंने कैंसिल कर दिया, del W by del K, ये कितनी होती है मेरी group velocity होती है, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, group velocity और Phase velocity दोनों की वैल्यूज़ यहाँ पे आ गई है। जो आपको क्या करना था, एक्सप्रेशन फाइंड आउट करना था, वो हम कर चुके हैं, ठीक है। अब ये कहता है कि यहाँ पे इंडिविजुअल हमने ये फाइंड आउट कर दिया और मेरे को ये भी पता चल गया कि वीजी मेरा किसके इक्वल होता है आपका D W by D K के इक्वल आता है, ठीक है। तो हम उसको और भी सॉल्व कर सकते हैं। वी जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी D W by D K के इक्वल है।
सबको पता है W की वैल्यू कितनी होती है, two pi nu. Angular frequency को टू पाई न्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। और के क्या है आपका प्रोपगेशन वेक्टर होता है जिसको हम टू पाई बाई लैम्डा की फॉर्म में लिख सकते हैं। आपको क्या करना है, जस्ट उनका वन टाइम डिफ्रेंशिएशन कर दो और इसके अंदर पुट कर दो, ठीक है। तो इसको पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे अगर इसकी वैल्यू को पुट करेंगे तो ये देखो डी डब्ल्यू करना है तो ये दोनों तो कांस्टेंट है तो टू पाई डी न्यू ही बचना है, ठीक है। और अगर डी के करूँगी तो टू पाई तो यहाँ पे एज इट इज़ आ जाएगा, वन बाई लैम्डा का डिफ्रेंशिएशन होगा तो वन बाई लैम्डा का डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, minus one by lambda square, ये कितना हो जाएगा डी लैम्डा बाई, खाली डी लैम्डा ही कर लो, ठीक है, डी लैम्डा हमारे पास ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका माइनस का लैम्डा स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा डी लैम्डा। इन दोनों की वैल्यूज इसमें पुट कर दो सिंपल, ठीक है। तो group velocity की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, आपकी two pi d nu divided by d k आना था तो माइनस साइन तो मेरे पास यहाँ आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा टू पाई लैम्डा स्क्वायर मेरा कितना चला जाएगा ऊपर चला जाएगा और नीचे कितना आ जाएगा डी लैम्डा, ठीक है। टू पाई से भी टू पाई कैंसिल हो जाएगा तो वी जी की वैल्यू कितनी आएगी माइनस के lambda square d v by d lambda, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ आपको आई होप समझ में आ गई है, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, रिलेशन भी फाइंड आउट करने थे आज के लेक्चर के अंदर, ये पूरा कंप्लीट हो रहा है आपका, तो आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, relation between group velocity and phase velocity, ठीक है। अब ये कहता है group velocity और Phase velocity, ठीक है। group velocity और Phase velocity के बीच में करना है, ऐसे लिख देती हूँ group velocity and phase velocity, ठीक है। अब ये कहता है कि अब हमारे पास जो हम लेके चलते हैं वो बेटा दो तरीके के फंक्शन आ सकते हैं, ठीक है। अगर हमारे पास v not equal to c है यानी कि नॉन रिलेटिविस्टिक केस है, लेकिन अगर v c के कंपैरेटिवली हो गया तो हमें वहाँ पे रिलेटिविस्टिक केस लगाना पड़ता है, ठीक है। तो अगर नॉन रिलेटिविस्टिक है तो उसमें तो सीधा ही हम क्या लगा सकते हैं, p square by two m वाली वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है, और p को क्या लिख सकते हैं, एम वी लिख सकते हैं। लेकिन अगर रिलेटिविस्टिक केस लेके चल रहे हैं तो ई को आपको क्या लेना पड़ेगा, under root of p square c square plus में एम नॉट का स्क्वायर सी की पावर फोर, आपको यही पुट करना पड़ेगा। अगर ऐसे है तो मैं दोनों ही केसेस को लेके चल रही हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट केस के अंदर हम लेके चलते हैं, हमें ये पता है, देखो इसके अंदर ई को हम एच कट ओमेगा लिख सकते हैं, ठीक है, और हमारा जो पी है उसको क्या लिख सकते हैं, एच कट के। मैं लिखवा चुकी हूँ ये दोनों आपको लिखवा चुकी हूँ, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, हमारी Phase velocity तो कितना होता है, W बाई के होता है। तो W बाई के अगर Phase velocity है तो यहाँ से तो आप सीधा क्या कर सकते हो, ई बाई पी कर सकते हो, ठीक है। ई की वैल्यू कितनी होती है, P square by two m into में पी, पी से पी कैंसिल हो जाएगा, पी को आप एम वी लिख सकते हो, ये कितना हो जाएगा टू एम, एम से एम कैंसिल, यानी कि ये कितना हो गया वी बाई टू। इसका मतलब जो Phase velocity है बेटा वो तो कितनी हो गई आपकी वी बाई टू हमारे पास आ गई है, ठीक है।
अब ये कहता है कि ये तो ये आ गई, अब नॉन रिलेटिव उसके फॉर्म में और दोबारा से group velocity को भी तो फाइंड आउट करना था, तो group velocity हमारे पास कितना होता है, D W by D K आता है, ठीक है। D W by D K अगर हमारे पास आता है तो हमें क्या करना है होगा यहाँ पे, क्योंकि ये दोनों तो कांस्टेंट है, कट जाएंगे, तो अगर इसके अंदर चेंज है तो इसके अंदर भी चेंज होगा, तो ये कितना आ जाएगा D E by D P के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर D E by D P के फॉर्म में करना है तो ई कितना होता है P square by two M, इसका डिफ्रेंशिएशन निकालना है तो टू से आगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, पी बाई एम ही आपके पास बच जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास पी बाई एम, क्योंकि मैंने differentiation with respect to P ही किया था, ठीक है। तो यहाँ से पी को हम एम भी लिख सकते हैं, एम से एम कैंसिल हो जाएगा, ये वी के इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब group velocity किसके इक्वल आ रही है, मेरी वी के इक्वल आ रही है, ठीक है। तो ये तो मेरे पास क्या बता रहा है कि जो Phase velocity होती है वो तो मेरी वेलोसिटी के हाफ हो रही है और group velocity क्या हो रही है, एग्जैक्टली मेरी वेलोसिटी के इक्वल आ रही है। अब हम केस लेके चलते हैं, ये कब था, नॉन रिलेटिविस्टिक के केस के अंदर, ठीक है। अब केस लेके चल रही हूँ रिलेटिविस्टिक में। रिलेटिविस्टिक में मैं आपको बता चुकी ये इसके इक्वल होता है, तो एनर्जी किसके इक्वल हो जाएगी आपकी under the root of P square C square plus में एम नॉट का स्क्वायर सी की पावर फोर के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ये इसके इक्वल हो गया तो D E by D P, यानी कि आपको पी के रिस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएशन करना है, तो अगर डिफ्रेंशिएशन इसके रिस्पेक्ट में करोगे और <clears throat> इसको और फाइंड आउट करना है, तो अगर P के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो इस वाले फैक्टर में तो P है ही नहीं, इस वाले फैक्टर में तो P है ही नहीं, ठीक है। तो इसका कितना हो जाएगा, एक काम करो, इसको हम ये लिख सकते हैं E का square is equal to P का स्क्वायर C का स्क्वायर प्लस में एम नॉट का स्क्वायर C की पावर फोर। अब डिफ्रेंशिएट करो, अब करोगे तो E का इधर से करेंगे तो टू ई और D E by D P, इधर से इसका करेंगे तो कितना आ जाएगा टू पी सी स्क्वायर, इसका तो जीरो ही हो जाएगा, टू से टू से आपका क्या हो गया कैंसिल हो गया, तो D E by D P की वैल्यू कितनी आ गई बेटा आपकी पी सी स्क्वायर बाई कितना हो जाएगा आपका ई हो जाएगा, ठीक है। अभी कहता है यहाँ से हमें ये भी तो पता है रिलेटिविस्टिक केस में आइंस्टीन ने एक और फॉर्मूला दिया हुआ है E is equal to M C square, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे D E by D P को सिंपल लिख सकते हैं यहाँ पे कितना एम सी स्क्वायर की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका पी सी स्क्वायर है तो सी स्क्वायर तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका पी है उसको रिलेटिविस्टिक केस में यानी कि एम वी को दोबारा से रिजॉल्व करके बता दो, ठीक है। एम वी को दोबारा से रिजॉल्व करेंगे तो एम क्या लिख सकते हैं एम नॉट अपॉन में under root of one minus V square by C square और यहाँ वी हो गया डिवाइडेड बाय कितना है बेटा ई, ई को क्या लिख सकते हैं एम सी स्क्वायर, ठीक है। तो सी स्क्वायर तो यहाँ पे हो गया, ठीक है, सी स्क्वायर यहाँ पे हो गया है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या लिखोगे दोबारा से एम सी स्क्वायर था ना, एम को दोबारा से एम नॉट अपॉन में under root of one minus V square by C square, तो सी स्क्वायर और ये पूरा क्वांटिटी यहाँ से कैंसिल आउट, कितनी बच गई आपकी वी। तो D E by D P और कुछ नहीं है बल्कि कितना है D W by D K यानी कि वी जी है। तो यहाँ पे भी वी जी की वैल्यू तो मेरी वी ही आ गई है, ठीक है। इसका मतलब वी की इसकी वैल्यू के अंदर आप चाहे कोई सा भी केस ले लो, group velocity हमेशा यही रहती है, इसीलिए हम किसको प्रेफर करेंगे, हम सिंगल सिंगल का फेज़ को देखने की बजाय हमेशा group velocity को ही प्रेफर करेंगे। अब आप ये कह रहे होंगे ये भी तो आ सकता था, Phase velocity भी तो आ सकता था, तो Phase velocity आ सकता था क्या? देखो दोबारा देखो, आपकी वैल्यू अभी कितनी आई थी, Phase velocity की वैल्यू आई थी आपने जब नॉन रिलेटिविस्टिक के केस में लिया था हाफ ऑफ द velocity. अब group velocity जो जब ये कब था, नॉन रिलेटिविस्टिक केस था। अब मैं रिलेटिविस्टिक केस के अंदर इसको दोबारा से फाइंड आउट करना चाह रही हूँ, तो Phase velocity मेरी किसके इक्वल है, डब्ल्यू बाई के, ठीक है। इसको लिखते हैं हम ई बाई पी लिख सकते हैं। ई को तो मैं दोबारा से एम सी स्क्वायर ही लिख लेती हूँ, और पी को क्या लिख सकती हूँ, एम वी, एम से M cancel, C square by V बच जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे भी दोबारा से वो वही वाला केस दिखा रहा है कि जो हमने debroglie हाइपोथेसिस में लिया था, ठीक है। इसका मतलब ये दोबारा से फिर से हमारे पास वही कंट्राडिक्शन लेके आ रही है कि velocity कैसे ज़्यादा हो गई, ठीक है, वही कंट्राडिक्शन लेके आ रही है, इसीलिए हम क्या प्रेफर करते हैं, group velocity को प्रेफर करेंगे, ठीक है। अब आपके पास इसके अंदर एक रिलेशन और आता है, पता चल गया ना आपको group velocity को क्यों कर रहे हैं, क्योंकि Phase velocity के अंदर अगेन रिलेटिविस्टिक के अंदर वही कंट्राडिक्शन आ रही है, वही जो हम यूँ कह रहे हैं ना कि इससे ज़्यादा नहीं हो सकती स्पीड ऑफ लाइट से, वही केस आ रहा है, इसीलिए हम इसको निगलेक्ट करके चलते हैं, ठीक है। अब आपके पास इसके अंदर आता है relation between phase and group velocity, ठीक है। फेज एंड group velocity में वैसे तो मैंने आपको क्लास में बता दिया था, आप ये लिख सकते हो direct V P is equal V G is equal to V P plus में कितना हो जाएगा आपका K D V P by D K की फॉर्म में लिख सकते हो। लेकिन फिर भी कई बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैम इसको और सॉल्व कर सकते हैं, तो हाँ आप इसको और तरीके से भी कर सकते हो। क्यों? क्योंकि वी पी को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू बाई के की फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। और डब्ल्यू को हम किसकी फॉर्म में लिख सकते हैं, आपका के वी पी की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो आपको तो पता ही है कि जो हमारे पास वी जी होता है वो कितना होता है आपका, वी जी होता है D W by D K. इसका मतलब इसी को ही खाली डिफ्रेंशिएट करना है, के की रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये कितना आ जाएगा वी पी, फिर इसको तो एज इट इज़ लिख देते हैं, ठीक है। और ये जैसे ये एज इट इज़ हो गया, इसकी रिस्पेक्ट में वन, फिर के एज इट इज़ इसका करूँगी तो K D V P by D K हमारे पास आ जाएगा। अब जस्ट इसको वैल्यू को आप चेंज करते जाओ, ठीक है, और इसको पूरे को पूरे सॉल्व कर देना। अब आप सबको तो पता ही है कि के यहाँ पे के के रिस्पेक्ट में कर रहा है, के कितना होता है टू पाई बाय लैम्डा होता है। इसका मतलब आपको डी के की फॉर्म में करना पड़ेगा ये वाला, ठीक है। तो अगर उसकी फॉर्म में करना है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये देखो V G is equal to यहाँ पे वी पी प्लस में ये कितना हो जाएगा के, यहाँ पे डी लैम्डा की फॉर्म में कर देती हूँ, ये कितना हो जाएगा आपका वी पी, और यहाँ पे कितना हो जाएगा करली लैम्डा बाय करली के की फॉर्म में हो जाएगा। हम्म, अब अगर ऐसे नहीं करना तो सिंपल आप इसको भी चेंज करके इसकी फॉर्म में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि k is equal to two pi by lambda होता है, तो डी के की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे माइनस के two pi by lambda square d lambda, मैंने अभी पीछे ही करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे d lambda by d k की फॉर्म में कर लेना इसको, ठीक है, ईजी हो जाएगा। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, के की फॉर्म में करना है तो ये के उसमें आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका माइनस के लैम्डा स्क्वायर इंटू में टू पाई की फॉर्म में, क्योंकि अब मैं d k by d lambda कर रही हूँ, इसको इधर और इसको इधर कर रही हूँ, तो ये इसको ये फॉर्म मेरी बन जाएगी, किसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से बन जाएगी, ठीक है। अब ये कहता है अगर इसकी हेल्प से ये फॉर्म बन गई तो के और ये सारी वैल्यू आपके पास आ गई है, जस्ट इसको पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वी पी माइनस में lambda d V P by ये कितना हो जाएगा आपका डी लैम्डा, ठीक है। अब आपके पास दो केस आते हैं नॉन डिस्पर्सिव के अंदर, ठीक है, एक डिस्पर्सिव और एक नॉन डिस्पर्सिव। तो नॉन डिस्पर्सिव अगर लेके चल रही हूँ तो वहाँ पे d V P by d lambda ही किसके इक्वल होती है, जीरो के, जिसकी वजह से वी जी किसके इक्वल आ जाएगी, Phase velocity के इक्वल आ जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर हम किसके बारे में बात करते हैं डिस्पर्सिव में, तो ये जीरो नहीं आता, ये जीरो नहीं आता तो दो आपके पास आते हैं, एक तो कौन सा आता है नॉर्मल डिस्पर्सिव और एक कौन सा आता है एनोनमस डिस्पर्सिव, ठीक है। तो यहाँ तक आप अपना कंप्लीट कर लीजिएगा। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends. Thank you.